Hello friends, नमस्कार, स्वागत है आप सबका आज की इस वीडियो में। इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं कक्षा 9वीं के हिंदी के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर। इसमें आपको प्रश्न भी मिलेंगे और आंसर भी आपको साथ में इस वीडियो में मिलेंगे। और ये वीडियो बिल्कुल आपके लेटेस्ट जो ब्लूप्रिंट अभी आया है उसके आधार पर है, नया ब्लूप्रिंट जो अभी बोर्ड ने जारी किया है उसी के आधार पर है। और MP Board के जितने भी, जितना भी सिलेबस अभी आपका इस बार आने वाला है 2020-21 के लिए, उसी के आधार पर ये आपको हम प्रश्न प्रोवाइड करा रहे हैं, साथ में उसके आंसर भी। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपका जो ब्लूप्रिंट है उसको यदि आपने उसका वीडियो नहीं देखा है तो हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे देंगे, तो वहां से आप इसका वीडियो का, इस वीडियो को भी देख लेना, ठीक है। क्योंकि यदि आप ब्लूप्रिंट अच्छे से देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा क्या हमें पढ़ना है और क्या परीक्षा में पूछा जाएगा। चलिए हम देखते हैं, थोड़ा सा मैं आपको ब्लूप्रिंट दिखा देता हूं। तो चलिए देखते हैं हिंदी का ब्लूप्रिंट और उसके अनुसार हम आज गद्य खंड का वीडियो आज लेकर आए हैं और गद्य खंड में आने वाले पाठों के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर आपको देंगे। तो चलिए देख लेते हैं ब्लूप्रिंट में। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर ब्लूप्रिंट में आप देख सकते हैं जो गद्य खंड है, गद्य खंड से कितना आना है। गद्य खंड से चार प्लस उन्नीस मतलब तेईस नंबर का आपका पूछा जाएगा। इसमें से पांच वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे, दो दो अंक के तीन प्रश्न होंगे और चार चार अंक के तीन प्रश्न होंगे। इस प्रकार से आपका तेईस नंबर का टोटल पूछा जाएगा, ठीक है। तो गद्य खंड में से गद्य की विविध विधाएं, लेखक परिचय, गद्य पर आधारित पाठों के प्रश्नोत्तर। और मैं आपको ये भी बता दूं कि इसमें से जो पाठ हटाए गए हैं उनमें से हम क्वेश्चन नहीं लेंगे। मतलब जो आपका क्षितिज भाग एक है, इस गद्यखंड में से जो पाठ हटाए गए हैं उनमें से हम नहीं लेंगे। देख सकते हैं आप यहाँ पर कि क्या क्या हटाया गया है। पाठ तीन उपभोक्ता की संस्कृति, पाठ पाँच, ये सब जो हटाए गए हैं इन पाठों के क्वेश्चन आंसर हम नहीं लेंगे, बाकी जो प्रश्न आएंगे उन्हीं के आंसर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं सभी प्रश्नों के आंसर। आपको सभी प्रकार के प्रश्न मिलेंगे, वस्तुनिष्ठ प्रश्न, रिक्त स्थान, खाली स्थान जो भी होते हैं सभी, सभी प्रश्न देंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आपने देखा कि आने वाले जो पाठ हैं वो परीक्षा में पूछे जाने वाले पाठ हैं वो कौन-कौन से हैं, देख सकते हैं आप। उसमें हटाए गए पाठ दिए थे, हमें कौन-कौन से पाठ पढ़ना है। पहला आप देख सकते हैं प्रेमचंद वाला जो पाठ है, दो बैलों की कथा, प्रेमचंद जी ने जो लिखा है ये वाला हमें पढ़ना है और इसमें से हम प्रश्न आपको प्रोवाइड कराएंगे। उसके बाद दूसरा है ला-, राहुल संस्कृत्यायन, लिहासा की ओर जो आपका पाठ है इसमें से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और जाबिर हुसैन सांवले सपनों की याद, इसमें से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और प्रेमचंद के फटे जूते, ये जो चार पाठ हैं इन्हीं में से आपके गद्यखंड से प्रश्न बनेंगे और गद्यखंड हम पूरा डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं गद्यखंड में। और मैं आपको फिर से बता दूं कि गद्यखंड में से वस्तुनिष्ठ प्रश्न है जो एक अंक का होता है, वो पांच प्रश्न पूछे जाएंगे। वो आपके खाली स्थान, सही जोड़ी कुछ भी रूप में हो सकते हैं। तो इस प्रकार से आपके पांच वस्तुनिष्ठ इस पूरी इकाई से पूछे जाएंगे, मतलब इन सभी पाठों से पूछे जाएंगे। दो अंक के जो प्रश्न है वो दो, दो अंक का एक प्रश्न होता है, वो तीन प्रश्न आपके पूछे जाएंगे। और इस प्रकार से टोटल मिला के आपके जो क्वेश्चन है जो प्रश्न का अंक है वो दो अंकीय सिक्स अंक के होंगे, मतलब छः अंक के होंगे, और जो चार अंकीय प्रश्न है वो तीन प्रश्न पूछे जाएंगे, इस प्रकार से बारह अंक के होंगे और टोटल मिला के आपके तेईस नंबर इस गद्य गद्य खंड से पूछे जाने हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं और जो पहला पाठ हमने लिया है वो है दो बैलों की कथा और प्रेमचंद। इसके हम सभी प्रकार के क्वेश्चन देखेंगे, रिक्त स्थान, खाली स्थान जो भी होते हैं सभी। चलिए हम शुरू करते हैं और इसमें हम देख रहे हैं पहले हम वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को डिस्कस करेंगे, फिर दो अंकीय प्रश्न और फिर चार अंकीय, क्योंकि ऐसे ही इस इकाई से पूछे जाने हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं और देखते हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न। जो दो बैलों की कथा है प्रेमचंद ने लिखी है, इसके हम सही विकल्प देखते हैं, सभी के आंसर आपको साथ में मिलेंगे। चलिए देखते हैं। देखिए पहला जो क्वेश्चन है आपका, झूरी काची के साले का नाम क्या था? तो ये आपने यदि पाठ पढ़ा है तो आपसे खुद ही बन जाएगा, यदि नहीं बनता है तो हम आपको आंसर बताएंगे। तो चलिए आंसर को देखते जाइए। तो इसमें ऑप्शन देख सकते हैं, हीरा, गया, सुरेश, मोती। तो इसमें आंसर आ जाएगा गया। जो झूरी काची था उसके साले का नाम था गया, तो इसका आंसर आप गया लगा लेंगे। मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप आंसर साथ में लिखते जाइए, क्योंकि यदि आप लिखते जाएंगे तो आपको याद होते जाएंगे। तो उसके बाद दूसरा जो क्वेश्चन है, इसमें ऑप्शन इसमें ऑप्शन जो दिए गए हैं वो आप देख लीजिए और इसके आंसर आप खुद देने का प्रयत्न कीजिए। तो इसमें जो दूसरा क्वेश्चन है पूछ जो पूछ रहा है उसमें जानवरों में सबसे बुद्धिमान किसे माना गया है? तो इसी पाठ के आधार पर ही ये ये वाला क्वेश्चन सबसे पहले आपको दिया गया है उसमें, तो इसका आंसर आ जाएगा गधा। जानवरों में सबसे बुद्धिमान किसे माना गया है, तो इसका आंसर गधा आ जाएगा। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन देखेंगे, मटर के खेत में किसके खुर फंसे थे? तो इसका आंसर आ जाएगा मोती, क्योंकि आपने जो पाठ पढ़ा है उसमें मोती के पैर मटर के खेत में फंस गए थे। ठीक है, उसके बाद देखते हैं चौथा क्वेश्चन है, झूरी ने दोनों बैलों को कहाँ भेज दिया? बुआ के घर, मौसी के घर, दादी के घर, ससुराल। तो इसका आंसर आ जाएगा ससुराल। तो इस प्रकार से इसका आंसर फोर्थ वाला हो जाएगा। उसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन, दो बैलों की कथा किस लड़ाई की ओर संकेत करती है? तो इसका आंसर आ जाएगा भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की लड़ाई की ओर संकेत करती है। उसके बाद आगे देखते हैं, अब देखिए रिक्त स्थान हम इसी पाठ के ले रहे हैं, मतलब जो आपका फर्स्ट चैप्टर है प्रेमचंद वाला दो बैलों की कथा, उसके हम सभी प्रकार के क्वेश्चन देखेंगे और इनमें से सभी प्रकार के प्रश्न हम देखेंगे, जैसे रिक्त स्थान हो गया और एक शब्द या वाक्य में उत्तर, तो सभी प्रकार के देखेंगे। उसके बाद दो अंकीय और चार अंकीय सभी प्रश्न देखेंगे। तो मैं आपको बता दूं, यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि सभी आपको सभी विषयों के इसी प्रकार के क्वेश्चन और आंसर आपको मिलने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं रिक्त स्थान। रिक्त स्थान में आप देख सकते हैं प्रेमचंद का जन्म सन खाली स्थान में हुआ था, तो इसका आप आंसर लिखेंगे 1880। इसका आंसर आ जाएगा 1880, इसमें आप भर लेंगे। ठीक है, उसके बाद देखते हैं दूसरा जो क्वेश्चन है, बचिया के ताऊ मुहावरे का अर्थ है, तो इसका आंसर है मूर्ख। उसके बाद तीसरा जो क्वेश्चन है, कांजी हाउस में खालिस्तान जानवरों को रखा जाता था, तो इसका आंसर है आवारा। आवारा जानवरों को कांजी हाउस में रखा जाता था। उसके बाद आगे, आगे देखते हैं हम, ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, खालिस्तान उपन्यास सम्राट के नाम से जाने जाते हैं या जाना जाता है, किसको जाना जाता है? तो मुंशी प्रेमचंद को उपन्यास सम्राट के नाम से जाना जाता है, तो इसका आप मुंशी प्रेमचंद भर लेंगे। उसके बाद आगे देखते हैं, प्रेमचंद का जन्म खालिस्तान में हुआ, तो इसका आंसर है बनारस या वाराणसी, ठीक है, इसको आप लगा लेंगे। उसके बाद देखते हैं एक शब्द या वाक्य में उत्तर, जो इस पाठ से आपके एक शब्द या वाक्य में जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बन सकते हैं वो हमने आपको दिए हैं। तो चलिए देखते हैं जो पहला क्वेश्चन है, झूरी काची के दोनों बैलों के नाम क्या थे? तो इसका आप लिखेंगे हीरा और मोती। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बार पूछे जाने की संभावना ज़्यादातर है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं दूसरा क्वेश्चन, प्रेमचंद की कहानियां मानसरोवर के कितने भागों में संकलित हैं? तो ये आपने पढ़ा होगा, मानसरोवर की कहानियां आठ भागों में संकलित हैं, ठीक है, तो इसमें आप लिख लेंगे आठ भाग। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, निपात शब्द किसे कहते हैं? तो इसका आंसर है निपात शब्द ऐसे शब्द होते हैं जिन पर जोर देकर कोई बात कही जाए, उन्हें हम निपात शब्द कहते हैं। जैसे कि बस इतना ही काफ़ी है, जैसे ही और भी वाले जो शब्द होते हैं उन्हें हम बोलते हैं निपात शब्द, जिसमें ही और भी पर जोर दिया जाता है। उसके बाद देखते हैं दो अंकीय प्रश्न। देखिए हमने यहाँ पर एक शब्द वाले प्रश्न देख लिए हैं, अब हम देखते हैं दो अंकीय प्रश्न जो आपके बन सकते हैं। ब्लूप्रिंट के अनुसार इस पाठ से दो अंकीय प्रश्न ही पूछे जाने, मतलब इस पाठ से नहीं, इस पूरी इकाई से जो आपके सभी चार पाठ हैं, सभी चार पाठों से दो अंकीय प्रश्न ही पूछे जाएंगे। तो इस वाले चैप्टर से जो दो अंकीय प्रश्न बन सकते हैं वो आप देख सकते हैं। जो पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, कांजी हाउस में कैद पशुओं की हाजिरी क्यों ली जाती है? तो इसका आंसर आप लिखेंगे, कांजी हाउस में गैर जो कैद पशु थे उनकी हाजिरी क्यों ली जाती थी? तो इसका आंसर कुछ इस प्रकार से लिखेंगे, निम्न कारणों से कांजी हाउस में पशुओं की हाजिरी ली जाती होगी। तो इसका आंसर देखेंगे, पशुओं की संख्या ठीक ठाक पता रहे, पशुओं की सेहत की जानकारी रहे, आवारा उत्पात मचाने वाले पशुओं को अलग करने के लिए, ठीक है, इस प्रकार से इसका आंसर आप लिख देंगे। उसके बाद देखते हैं दूसरा क्वेश्चन, छोटी बच्ची को बैलों के प्रति प्रेम क्यों उमड़ आया? आपने कहानी पढ़ी होगी तो आप देख सकते हैं कि छोटी बच्ची की माँ मर चुकी थी, वह सौतेलापन का दर्द झेल रही थी, वह माँ से बिछड़ने का दर्द जानती है। उसे लगा कि वे भी उसी की तरह, मतलब जो बैल हैं वो भी उसी की तरह अभागे हैं और अपने मालिक से दूर हैं, इसलिए छोटी बच्ची को बैलों से प्रेम उमड़ आया। तो इस प्रकार से इसका आंसर आप लिख लीजिए। उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड, गया कौन था, हीरा और मोती को वह अपने घर क्यों ले गया? तो इसका आंसर लिखेंगे, गया झूरी काची का साला था, हीरा और मोती को वह खेत कार्य कर, खेत कार्य, खेत के कार्य जैसे जुताई आदि करवाने के लिए ले गया, ठीक है। तो इसका आंसर इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। उसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है, ये दो अंकीय प्रश्न हम देख रहे हैं, अभी हम चार अंकीय प्रश्न देखेंगे, ठीक है, क्योंकि दो अंकीय और चार अंकीय प्रश्न ही पूछे जाने हैं। तो इसमें देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ जो है, निम्नलिखित मुहावरों के अर्थ लिखकर वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो इसमें आप देख सकते हैं फर्स्ट वाला है जी तोड़ काम करना, दूसरा है नौ दो ग्यारह होना। तो ये जो आपके मुहावरे दिए गए हैं तो इसका आप हम लिखेंगे, इसका अर्थ लिखेंगे, फिर उसका वाक्य में प्रयोग करेंगे। ये वाले जो मुहावरे हैं आपके पाठ में ही आए हैं, आपके पाठ में, ठीक है, तो उन्हीं के अनुसार इसके आंसर हम देखते हैं। तो जी तोड़ काम करना, इसका अर्थ हो जाएगा पूरी शक्ति से काम करना। तो इसमें आप वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं, कोई भी वाक्य का प्रयोग कर सकते हैं। मेरे भाई ने जी तोड़ मेहनत की तब जाकर मेडिकल में एडमिशन मिला, तो इसका आप वाक्य में प्रयोग इस प्रकार से कर सकते हैं। उसके बाद देखते हैं नौ दो ग्यारह होना, नौ दो ग्यारह होना का अर्थ होता है भाग जाना, और इसका वाक्य में प्रयोग हम लिख सकते हैं पुलिस के आने की भनक लगते ही चोर नौ दो ग्यारह हो गए।
उसके बाद देखते हैं चार अंकीय प्रश्न। देखिए हमने दो अंकीय प्रश्न देख लिए हैं और जो एक अंकीय प्रश्न वस्तुनिष्ठ प्रश्न थे वो भी सभी देख लिए हैं पूरे पाठ के। अब हम चार अंकीय प्रश्न देखते हैं। चार अंकीय प्रश्न इस चैप्टर से कैसे बन सकता है, तो देखिए शुरू करते हैं चार अंकीय प्रश्न। वीडियो को लाइक जरूर कर देना दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए प्रोवाइड कराए हैं, आपकी वार्षिक परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं चार अंकीय प्रश्न है। प्रश्न क्रमांक एक, मुंशी प्रेमचंद जी का साहित्यिक परिचय निम्न बिंदु के आधार पर लिखिए। देखिए चार अंकीय प्रश्न आपका एक तो कवि परिचय हो सकता है, या हो सकता है आपका जो आपकी गद्यांश आते हैं उनमें से आपको गद्यांश की व्याख्या लिखने को कहा जाएगा, और ये हो सकता है आपका चार अंकीय प्रश्न वो जो गद्य साहित्य का इतिहास से आता है। ठीक है, तो जो आपको पाठ है जो दो बैलों की कथा है वो किसने लिखा है, मुंशी प्रेमचंद जी ने, तो उन्हें उन्हीं का हमें साहित्यिक परिचय याद करना होगा क्योंकि उन्हीं का आएगा इस पाठ से। तो इसमें दो रचनाएं, भाषा शैली और साहित्यिक स्थान, इन आधार पर हमें इसका लिख, इनका लिखना है। तो आप देखिए यहाँ पर हमने लिख दिया है इसका आंसर। आप देख सकते हैं दो रचनाएं उनकी दो रचनाएं हैं, तो रंगभूमि कर्मभूमि लिख सकते हैं, गोदान गबन, इनमें से कोई भी आप दो रचना लिख दीजिए। उसके बाद देखते हैं भाषा शैली। भाषा शैली इनकी लिखेंगे, प्रेमचंद की रचनाओं की भाषा स्पष्ट तथा उर्दू मिश्रित है, मुहावरे तथा कहावतों के प्रयोग से उनकी भाषा मज़ेदार बन गई है। उनकी अधिकांश कहानियाँ किस्सा गोई की शैली में लिखी गई हैं जो पुराने तथा नए पाठकों को मन को बांध लेती हैं। वर्णनात्मक, भावात्मक, व्यंग्यात्मक आदि शैलियाँ उनकी कहानियाँ प्रचलित हैं। तो इस प्रकार से भाषा शैली लिख सकते हैं। और उसके बाद हम देखते हैं साहित्यिक परिचय, जो साहित्य में स्थान। तो देखिए साहित्य में स्थान किस प्रकार से लिखेंगे। साहित्य में स्थान लिखने के लिए आपको यहाँ पर एक हेडिंग बनानी है साहित्य में स्थान और और उनका लिख देना है। लिखेंगे आप, कलम के सिपाही प्रेमचंद न केवल हिंदी साहित्य के अपितु साहित्य के अमर कथाकार हैं, उनके साहित्य संग्रह सरस्वती के भंडार के अमूल्य रत्न हैं, वे युग प्रवर्तक साहित्यकार थे। तो इस प्रकार से पूरा लिख दीजिए। और इस प्रकार से आज की वीडियो में इतना ही। अभी हमने देखा प्रेमचंद का जो पाठ था दो बैलों की कथा। अब हम नेक्स्ट पार्ट लेंगे और जो आपके जो चार पार्ट पूछे जाने हैं सभी के एक करके, सभी के एक करके वीडियो बनाएंगे। ये फर्स्ट पार्ट है, सेकंड पार्ट में हम दूसरे पार्ट का, थर्ड पार्ट में तीसरे पार्ट का और चौथे पार्ट में अगले पार्ट का वीडियो बनाएंगे। इसी प्रकार से सभी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आपको देंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching. दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि आपके दोस्त भी इस वीडियो का लाभ ले सकें, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस बार आपकी जो वार्षिक परीक्षा होगी उसमें आने की संभावना काफ़ी ज़्यादा है इन प्रश्नों की। Thanks for watching.